लेंगिक परिपक्वता पर होने वाले परिवर्तन लड़के और लड़कियों दोनों के शरीर के कुछ भागों जैसे की कांख एवं जांगों के मध्धे जननांग क्षित्र में बाल गुच्छे निकलाते हैं तथा उनका रंग भी गहरा हो जाता है पैर, हाथ एवं चेहरे पर भी महीन रोम आ जाते हैं तवचा अक्सर तेलिये हो जाती है तथा कभी-कभी वहां से भी निकलाते हैं लड़कियों में अंडाशय से रजो धर्म प्रारंब हो जाता है वसा के जमाव से स्तन के आकार में व्रिद्धी होने लगती है तथा स्तनाग्र की तौचा का रंग भी गहरा हो जाता है हड्डियों तथा शरीर की लंबाई में व्रिद्धी होने लगती है तथा दुईतियक जनन अंग जैसे फैलोपियन नली का गर्भाशय आदी परिपक्व होने लगते हैं सभी लड़कों में व्रिशन की शुक्र जनक नलिकाओं की जनन ग्रंथियों से शुकराणों निकलने लगते हैं दुईतियक जनन अंग जैसे प्रस्थ, प्रोस्टेट, ग्रंथी तथा शिश्न परिपक्व हो जाते हैं दिवास्वपन अत्वा रात्री में शिश्न भी अक्सर, विवर्धन के कारण उर्ध्व हो जाता है नरों से मादाओं में शुकराणों के स्थनांतरन के लिए शिश्न की आविशक्ता होती है कंधे चोड़े होना, आवाज में भारी पनाना, लंबाई का बढ़ना इत्यादि भी इसके अंतरगत सम्मिलित है